आप सभी का HOME SCIENCE CLASSES में स्वागत है। आज का हमारा न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है मुख्य सेविका के लिए, ठीक है। जो नई वैकेंसी आई है उसके लिए नया बैच स्टार्ट हो रहा है मुख्य सेविका के लिए। और हमारा ये बैच बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। इसमें कोई भी फ़ी नहीं लगेगी, ठीक है। आपका जो भी जितने भी इसमें टॉपिक है बहुत ही जल्द आपको कराया जाएगा, साथ में प्रैक्टिस सेट भी। हमारे चैनल पे जितने भी HOME SCIENCE रिलेटेड एग्ज़ाम होते हैं, चाहे आपका पीजीटी हो, टीजीटी हो, केवीएस हो, ठीक है, जीआईसी, एलटी ग्रेड, नेट, आपका कोई भी एग्ज़ाम हो उसमें कोई भी फीस नहीं ली जाती है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस चलती हैं। और आपको कोई भी डाउट हो, किसी भी टॉपिक में डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको पूरा उसको बताया जाएगा, ठीक है। तो हमारा पहला क्लास है हमारा, तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आपको मुख्य सेविका, जो मुख्य सेविका है उसके बारे में जानने से पहले आपको ये जानना होगा कि मुख्य सेविका का पोस्ट आया कहाँ से, ये क्यों है और ये क्या काम करता है, ठीक है। इसके सभी कार्यों के बारे में जानेंगे, क्योंकि आपका जब ज्वाइनिंग होगा तो आपको पता होना चाहिए पहले से कि आपका काम क्या है, आप क्या करेंगे यहाँ पे जाकर, ठीक है। तो इसके बारे में जानने से पहले हम जानेंगे आईसीडीएस के बारे में कि ये क्या है, क्योंकि यही इसी के द्वारा हमारा मुख्य सेविका का पद आता है, ठीक है। तो हम पहले जानेंगे आईसीडीएस। तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है, अगर हिंदी में बात करें तो इसका फुल फॉर्म होता है, तो इसका फुल फॉर्म होता है समेकित, ठीक है, समेकित बाल, बाल विकास, बाल विकास सेवाएं, ठीक है। तो ये हमारा फुल फॉर्म हो गया समेकित बाल विकास सेवाएं, integrated child development services English में इसका फुल फॉर्म है। और उसका गठन कब किया गया था? 2 अक्टूबर 1975 में किया गया था। इतना सबको समझ में आया। तो अब हमें ये जानना है कि ये, ये तो केंद्र स्तर पर गठित हुआ है, तो इसको निचले स्तर, गांव स्तर तक, ब्लॉक स्तर पर कैसे लेकर आते हैं, इसमें कौन-कौन से आपको स्टाफ दिखते हैं, कैसे काम करता है, उसको बारे में आप थोड़ा सा यहाँ पे देख लीजिए, जो एग्जाम में भी पूछ सकता है, ठीक है। तो आपको ये जानना ज़रूरी है, इसका पूरा बेसिक। तो जो हमारा ए आईसीडीएस कार्यक्रम है, जब इसका संचालन करते हैं तो जैसे कि हम एक आईसीडीएस का प्रोग्राम चलाते हैं, हम कहीं, हम आईसीडीएस का प्रोग्राम चलाते हैं, ठीक है, एक प्रोजेक्ट हमारा चल रहा है, तो उसमें हमारा आईसीडीएस, ठीक है, एक आईसीडीएस प्रोजेक्ट चल रहा है तो उसके नीचे क्या होगा, पहला हम उसमें गठन करेंगे एक सीडीपीओ की, ठीक है। आईसीडीएस में जब हमारा ये चलता है तो उसमें एक होता है सीडीपीओ। ये क्या होता है, ये होता है चाइल्ड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट ऑफिसर होता है हमारा, ठीक है। जहाँ ये क्या करता है, चाइल्ड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट ऑफिसर एक होता है। उसके बाद होता हमारा, इसके नीचे होती हैं चार मुख्य सेविकाएं होती हैं। किसके अंतर्गत, चाइल्ड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट ऑफिसर के अंतर्गत चार मुख्य सेविकाएं होती हैं और वो चार मुख्य सेविकाओं के अंतर्गत सौ aganbadi वर्कर्स होती हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखें, पहला हमारा प्रोजेक्ट चल रहा है आईसीडीएस का प्रोजेक्ट चल रहा है, उसको संचालन करता है, उसके अंतर्गत चाइल्ड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट ऑफिसर होता है, एक होता है, ठीक है, एक चाइल्ड डेवलपमेंट ऑफिसर होता है। उसके नीचे चार मुख्य सेविकाएं होती हैं, चार चार मुख्य सेविकाएं होती हैं, एक दो तीन चार। फिर चार मुख्य सेविका सेविका है ना, उसके अंतर्गत पच्चीस पच्चीस कौन aganbadi वर्कर्स होती हैं। एक सेविका के अंदर पच्चीस aganbadi सेविका होती है, एक के अंदर पच्चीस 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 ऐसी होती हैं, ठीक है। तो ये समझ में आया। अब और अच्छे से समझने के लिए यहाँ पर देखिए, तो आईसीडीएस जो प्रोग्राम चलता है, जो प्रोजेक्ट चलता है, उसके अंतर्गत क्या होता है, एक कम्युनिटी डेवलपमेंट ब्लॉक स्तर पर ये तैयार किया जाता है, ब्लॉक स्तर पर तैयार करते हैं। तो एक लाख जो लोग होते हैं ना, एक लाख लोगों पर एक बनता है, ठीक है। एक प्रोजेक्ट हम चलाते हैं कितना, एक लाख लोगों पे। तो ये गांव और शहरी स्तर पे चलाते हैं, एक लाख पर हम बना रहे हैं प्रोजेक्ट I C D I C D S का। तो उसमें अगर जो ग्रामीण और शहरी में तो एक लाख होता है, जो हमारा जनजाति है वो पैंतीस हज़ार पर एक हमारा प्रोजेक्ट चलता है। पैंतीस हज़ार जहाँ के लोग हैं, जनसंख्या है, वहाँ पे आईसीडीएस का एक प्रोजेक्ट चलता है। और गांव शहर में एक लाख लोगों पे जनसंख्या पर एक प्रोजेक्ट चलाया जाता है। ये समझ में आया। अब स्टाफ को और अच्छे से आप देखें यहाँ पे, तो जो हमारा चाइल्ड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट ऑफिसर होता है, जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं सीडीपीओ, वो एक लाख जनसंख्या पर एक होता है। एक होगा एक लाख पर, ठीक है, एक लाख पर एक होगा हमारा सीडीपीओ। फिर आता हमारा मुख्य सेविका, एक होगी मुख्य सेविका मुख्य सेविका, एक मुख्य सेविका पच्चीस हजार जनसंख्या पे, ठीक है, एक मुख्य सेविका होगी। फिर आता है एक आंगनबाड़ी जो कार्यकर्ता है, ठीक है, जो आंगनबाड़ी वर्कर है, वो एक आंगनबाड़ी 800 से 1000 लोगों पर एक आंगनबाड़ी वर्कर होती है। तो आप इतना समझ लीजिए, कभी वो एग्ज़ाम में इनमें से क्वेश्चन पूछ सकता है कि कितने पर कितने आ, आपकी मुख्य सेविका होती है, आंगनबाड़ी होती है। तो पच्चीस हज़ार पर एक मुख्य सेविका होती है और एक लाख पर एक आपका चाइल्ड डेवलपमेंट और प्रोजेक्ट ऑफिसर होता है, सी डी पी ओ, ठीक है। अब बात करें एक, हाँ, एक क्वेश्चन और है, महिला मंडल क्या कहलाती हैं, ये क्या होता है, ठीक है। आपने कई बार देखा होगा, सुना होगा महिला मंडल, तो ये क्या होता है? तो ये वही होता है जो आ, जो लाभ उठा चुकी हैं, ठीक है, विभिन्न लाभ उठा चुकी हैं, उन्हीं महिलाओं में से चुना जाता है, उन्हीं महिलाओं में से एक ग्रुप बनाया जाता है महिलाओं का, वो क्या करती हैं, दूसरे लोगों को जागरूक करती है। तो यही ग्रुप को क्या कहते हैं हम, महिला मंडल। सबको समझ में आ गया? कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, कुछ भी समझ में ना आए तो, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं मुख्य सेविका के बारे में। अब हमारा टॉपिक आता है मुख्य सेविका। तो मुख्य सेविका क्या होती हैं, ठीक है, तो मुख्य सेविका अपने नीचे काम करने वाली आंगनबाड़ी कार्यकर्ता व सहायिका को कार्य के संबंध में मार्गदर्शन करती है। तो ये देखती है इसके नीचे कौन काम करता है, वो आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, ठीक है, उसको देखती है, उसको बताती है कि हाँ ऐसे काम करना है, ये काम करना है, ये पोषक तत्व के बारे में हमें जागरूक करना, जो महिला गर्भवती है उनको आयरन की गोली बांटना है या सभी पोषण कुपोषण फैला हुआ तो उसके बारे में जागरूक करना, उसको सहायिका को बोलती है कि तुम्हें ये काम करना है, ठीक है। उन्हें छोटे-छोटे बच्चों की आवश्यकताओं तथा देखभाल करने की जिम्मेदारी के बारे में जागरूक करती है। उन्हीं वर्कर जो हमारे आंगनबाड़ी कार्यकर्ता हैं उनको जागरूक करती है, जाओ छोटे बच्चों को जागरूक करो, उनकी माताओं को जागरूक करो, ठीक है, और काम कैसा करना है इसका सुझाव देती है कि हाँ हम कैसे काम करें कि सभी को जागरूक कर सकते हैं। घर घर जाके बच्चों माताओं को बोल सकते हैं कि बच्चों को पढ़ने भेजो, प्री स्कूल जो होता है ना आंगनबाड़ी में बच्चों को पढ़ाया जाता है, पढ़ेंगे तो उनको फ्री राशन मिलेगा। ऐसे ऐसे योजनाओं बनाकर मुख्य सेविका क्या करती है, जो आंगनबाड़ी कार्यकर्ता है उसको भेजती है, जाओ तुम ये काम करो, ऐसे सुझाव देती है, अपना प्रोजेक्ट बनाकर उन्हें बोलती है कि ऐसे ऐसे काम करना है, ये जागरूक करना है, ठीक है। इतना समझ में आया तो मुख्य सेविका के बारे में कि फिर इसके कार्यों के बारे में बात करें तो कुछ कार्य यहाँ पे हैं। छः वर्ष से कम आयु के बच्चों के लिए टीकाकरण प्रोग्राम चलाना। तो जो छः वर्ष से कम आयु है उसके लिए विभिन्न प्रकार के टीका है वो सब कुछ चलाती है कौन, हमारी मुख्य सेविका। ठीक है, छः वर्ष से कम आयु तक के सभी बच्चों को पोषण युक्त भोजन उपलब्ध कराना। तो जो छः वर्ष से कम युक्त के बच्चे होते हैं ना, उसको भोजन देना, स्कूल में जो आते हैं ना aganbadi में, उनको मुफ्त में राशन देना, खाना देना। आप अपने गाँव, गांव में या शहर में आप देखेंगे तो एक aganbadi होगा, तो आप वहाँ पे एक जाके देखें वो क्या-क्या करती हैं। कभी पोलियो ड्रॉप पिलाने आते हैं, कभी कुछ ऐसे आती रहते हैं। फिर आता है गर्भवती महिलाओं और शिशुओं की देखभाल करने वाली स्थितियों को पोषण युक्त भोजन उपलब्ध कराना। जो आप देखते होंगे जो गर्भवती महिलाएं होती हैं और जो स्तनपान कराती हैं, उनकी पोषण युक्त स्थिति को उनको देखती रहती हैं, उनको किसी पोषक तत्वों की कमी है तो उनको वो देना, आयरन की गोलियां बांटना, टीकाकरण करवाना कि हाँ जब प्रेग्नेंट वुमेन होती हैं तो क्या उनको टीका भी लगता है, तो वो सब कुछ उनको करवाना। और प्रसव के दौरान क्या क्या सेफ्टी रखनी चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, घर पे नहीं करना चाहिए और हॉस्पिटल में करवाना चाहिए, तो सभी के बारे में उन्हें जागरूक करना और कौन कौन सा भोज्य पदार्थ खाना चाहिए जो उनके लिए हेल्थ के लिए अच्छा हो और बच्चे की हेल्थ के लिए अच्छा हो, ये क्या करती है हमारी मुख्य सेविका सब कुछ उसको नॉलेज देती है। फिर आता है कुपोषण या अन्य बीमारी से गंभीर मामलों में सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों में भेजना। तो कुछ जो कुपोषित बच्चे होते हैं, ठीक है, कुपोषित जो बच्चे होते हैं, जो कुपोषण का शिकार हो गए, महिला हो गई, ठीक है, अगर किसी महिला में क्या आयरन की कमी हो गई या हीमोग्लोबिन कम है, वो प्रेग्नेंट है, तो उसको जल्द से जल्द हॉस्पिटल में एडमिट करवाना, या कोई टीबी से ग्रसित है या कोई भी बीमारी है तो वो क्या करती है मुख्य सेविका उसको जो वहाँ के आसपास सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र है वहाँ पे एडमिट करा के उसका इलाज करवाती है। ठीक है, नेक्स्ट बात करें कुछ सर्विसेज हैं जो चलती हैं, जो aganbadi में कुछ सर्विसेज चलाई जाती हैं, बहुत इम्पॉर्टेंट होते हैं, तो वो, वो क्या होते हैं सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन प्रोग्राम। तो कुछ ऐसे सप्लीमेंट होते हैं जो गर्भवती महिला जो स्तनपान कराती हैं उन सभी को बांटा जाता है, विटामिन ए, आयरन की गोलियां और एनर्जी के लिए कुछ भी चीज़ें जो वहाँ पे बांटी जाती हैं, महिलाओं को दी जाती हैं। प्री स्कूल एजुकेशन प्रोग्राम, तो जो हमारा aganbadi में कुछ बच्चे आते हैं वहाँ बैठ के पढ़ते हैं, स्कूल से पहले जहाँ aganbadi में बच्चे पढ़ते हैं बिल्कुल फ्री में, बाकी उसको राशन भी दिया जाता है बच्चों को। ठीक है, और क्या सर्विसेज चलती है इसमें, ये प्रतिरक्षा होता है। ठीक है, प्रतिरक्षा के बारे में बताया जाता है कि कैसे अपने आप को स्वच्छ रखें, टीकाकरण कराएं, सभी रोगों के बारे में उनको जागरूक किया जाता है। और उसका समय समय पे कौन सा सर्विस चलता है हेल्थ चेकअप का, कि गर्भवती महिला, बच्चों का, कुपोषित बच्चों का, सभी का हेल्थ चेकअप भी होता है। जो aganbadi में जो बच्चे पढ़ने आते हैं ना, उनका भी पहले क्या होता है, हेल्थ चेकअप होता है, वेट, हाइट सब कुछ नापा जाता है कि अपने उम्र के साथ कहीं वो पिछड़े तो नहीं, उनका हाइट वेट रुका तो नहीं, तो इसी से हम कुपोषण का पता भी लगा सकते हैं। फिर आता हमारा हेल्थ एंड न्यूट्रिशन एजुकेशन। तो उनको जो माताएं हैं, जो गर्भवती हैं, जो अभी गर्भवती नहीं है, लेकिन उनको हेल्थ के बारे में बताना कि हाँ अभी से खाना स्टार्ट करो, आपकी हेल्थ के लिए अच्छा होगा, या जो स्तनपान कराती हैं उनको क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, कैसा काम करना चाहिए, सभी ये क्या करती हैं, इसमें सर्विसेज चलती रहती हैं। तो आप लोगों को समझ में आया आज का वीडियो इतना ही। अगर वीडियो थोड़ा भी आपको पसंद है तो कमेंट करके बताएं, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।